कितना शोभा देता है एक मुख्ध मंत्री को किसी के बच्चे गिनने में मुख्ध मंत्री जी के एक बेटे है और है की नहीं है ये तो वही बताएंगे नमस्कार आप देखरें नियूस वार नीशन और मैं हूँ शुभे आपके साथ विधान सभा के सत्र के आखरे दिन नेता प्रतिपक्ष तीजश्वी आदब नितीश कुमार पर लगातार हमलावर दिखाए दिये उन्होंने नितीश कुमार के निजी जिन्दगी को लेकर हमला बोला है आपको बता दे कि बहर चुनाओ के वक्त जब नितीश कुमार ने लारू फैमली के बारे में जो बयान दिया था उसको लेकर आज दिजश्वी आदब वधान सभा में उग्र होते नजर आए उन्होंने ये तक कह दिया कि जो नितीश कुमार है उनके एक ही बेटे हैं वो है भी या नहीं इस बात का पता नहीं शायद दूसरी बच्चे को उन्होंने इसलिए नहीं पैदा किया कि उनको बीटी होने का डर था आप सुनिए कि नितेजश्वी आदब क्या कुछ कह रहे है हम यह भी कहरा चाते हैं कि आपके तो एक बेटे है मुख्य बंती जी के एक बेटे है और है की नहीं यह तो वही बताएंगे लेकिन एक बात हम इतना जरूर क्या सकते हैं कि लोग तो यह भी कहते रहे हैं अजया इंसे शुपर होने याँ संती बनाया रखें यह अचीक नहीं इता पर्कितर्च आप ओ आप अगा देता आप दो आप लेगे अजय वी पर्कितर्च अपनी जिनमदयां को समझता है संजमीत भाषा कर धूर करने एक बाढ़ जया है इसके साथ ही तेजश्वी आदम ने कहा है कि हम बड़ो पर कटाक्ष नहीं करते क्योंकि हमारे माबाप ने संसकार दिये हैं लेकिन जस तरीके से 31 साल के नौजवान पर हमला किया गया वो सही नहीं था मुख्यमंत्री ने हमारे माबाप के बच्चों को लेकर कहा तो मैं ये कहना चाहता हूँ क्यों मुख्यमंत्री जी आपका भी एक बेटा है और है भी कि नहीं लेकिन दूसरा बच्चा इस डर से पैदा नहीं किया क्योंकि उन्हें बेटी होने का डर था तेजस्वी आदव ने कहा कि हमने तो पूरा चुनाओ में मुद्दे की बात की लेकिन चुनाओ के दौरान मुख्यमंत्रे नितीश जी निजे हमले करते रहे उन्होंने कहा कितना शोभा देता है मुख्यमंत्री को लोगों के बच्चे गिनने में तो आपको बता दे कि आज विधान सबाग के सत्र का आखरे दिन है और ऐसे में तेजश्वे आदव काफी जादा उग्र दिखाए दिए उन्होंने नितीश कुमार के जो निजी जिन्दिगी हैं उसको लेकर लगातार उन्होंने हमला किया और ये तक कह दिया कि नितीश को लेकर एक बड़ा बयान दिया था नौ बच्चे होने के हवाला दिया था और उसी को लेकर आज तेजश्वे याद विधान सभा में किस तरह से उग्र हो गए आप देखिए इस पूरे वीडियो में